नोटबंदी को लोगर केंद सरकार लगातार लोगों को यह विश्वास दिलाने में जुटी है कि यह फैसला काफी सकारात्मक है शन्यवार को फिक्की के कारिक्रम में बोलते हुए वित्यमंत्री अरुन चेटली ने नोटबंदी के फैसले को साहसिक कदम बताया है उन्होंने कहा कि नोटबंदी से कुछ समय की परिशानी है लेकिन लंबे समय का फायदा होगा इसके साथ ही उन्होंने कहा कि पिछले एक साल में वैश्विक अर्थव्यवस्था में कई एहम बदला हुए है दुनिया की अर्थव्यवस्था में मंदी आ गई है लेकिन इस दौर में भी आर्थिक ताक्तों में भारत की अलग जगे है और यहां की अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ रही है जेटली ने सरकार की उपलब्धी पर कहा कि GST पास होना एक बहुत बड़ा कदम है भारत में नोटबंदी का निर्णा लेने की ख्षमता है अब यह कंजोर आर्थव्यवस्था नहीं है उन्होंने कहा कि हमारी सरकार भारत में अब इस तरह के सासिक निर्ण लेने और उनका क्रियानवन करने की ख्षमता रखती है तो फिक्की के कारिक्रब में उद्यमियों को संबोधित करते हुए वित्रमंत्री ने ये तमाम बाते कहीं आपको बता दे कि सरकार नोटबंदी के फैसले को लेकर लगातार अपने पीट थप थपा रही है लेकिन विपक्ष ने इससे घोटाला करार दिया है देखते के दिवी लाइ